हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सब? Welcome to Priti's kitchen. आज मैं आपके साथ एकदम होटल रेस्टोरेंट में जैसे मिलते हैं ना, वैसे paneer ki sabji की रेसिपी शेयर करने जाने वाली। इसके लिए सबसे पहले हम लोगों को एक चम्मच जितना तेल गरम करना है और उसमें हम लोगों को शिमला मिर्ची, टमाटर और प्याज, इन तीनों चीज़ों को अपने को अच्छे से भूनना है। साथ में पनीर भी ले लेना है और इनके टुकड़े कुछ इस तरह से बड़े-बड़े टुकड़े करने हैं। हम लोग को यहाँ पे सब्जियों को पकाना नहीं है, सिर्फ हाई फ्लेम पे टोस्ट करना है। ऐसे करने से क्या होगा, सब्जियों में क्रंचीनेस रहेगा और क्रिस्पी सब्जियां बन जाएगी थोड़ी सी, और इसका टेस्ट बहुत मस्त लगता है इस सब्जियों में। तो इसीलिए मैंने हाई फ्लेम करके इस तरह से पहले तेल में मिक्स होने दिया। उसके बाद हम लोगों ने इसमें थोड़े से बेसिक मसाला ही हम लोग को सिर्फ करना है और ना ही हम काजू क्रीम किसी का भी इस्तेमाल नहीं करने आज की सब्जियों में। थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया और थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डाल रही हूँ और थोड़ा सा ये पनीर का मसाला आपके पास जो भी यूज़ करते रहिए ना, वो डाल दीजिए। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से भून के लेंगे। हाई फ्लेम पे हार्डली एक से दो मिनट के लिए हम लोग को भूनना है सब्जियों को, ज़्यादा नहीं भूनना है। एक दो मिनट के बाद देखोगे ना तो सब्जियों से मॉइस्चर सूख गया रहेगा और सब्जियां हल्की सी सॉफ्ट हो गई रहेगी। ज़्यादा ये नहीं करनी है, सब्जियों को पकाना नहीं है, नहीं तो क्या है उसका सब्जी का टेस्ट इतना मज़ा नहीं आएगा। ये देखिए तैयार है हमारी इस तरह से सब्जी सेक के। मैंने इसको प्लेट में निकाल के लिया हुआ है। अभी फिर से एक कढ़ाई गरम करके ले रही हूँ और उसमें मैं दो चम्मच के आसपास तेल गरम करके ले रही हूँ। इसमें हम बटर वगैरह का भी इस्तेमाल करना है तो कर सकते हैं, मगर आज मैं इस रेसिपी में नहीं करने वाली हूँ। थोड़ा सा जीरा डाल रही हूँ और थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ। साथ में एक कटी हुई मिर्ची को मैंने तेल में डाल के ले रही हूँ। यहाँ पे आप अदरक लहसुन की पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैं डायरेक्टली प्याज डाल रही हूँ इसमें। प्याज आप नहीं खाते हो तो ना डालिए। इसकी ग्रेवी हम लोग को पहले भून के लेना है। हम लोग को सब चीज़ एक साथ नहीं भूनना है। जितना सब्जियों की और सबकी भुनाई अच्छी होगी उतना हमारा सब्जियों का टेस्ट बहुत मस्त आता है। फिर हम लोग का प्याज का कलर ऐसे चेंज हो गया ना जब भी, उसके बाद टमाटर की प्योरी हम लोग को इसमें ऐड करनी है। और टमाटर की प्योरी को भी हम लोग को हाई फ्लेम पे, ये सब प्रोसेस हम हाई फ्लेम पे कर रहे हैं। हाई फ्लेम पे अपने को टमाटर की प्योरी को भूनने रख देना है। अभी एक तरफ मसाला करके लेंगे। वाटी में मैंने मिर्ची पाउडर लिया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर ले रही हूँ, स्वाद अनुसार नमक लेंगे। नमक थोड़ा कम लेंगे क्योंकि सब्जियों में नमक डाला हुआ है। और धनिया पाउडर थोड़ा सा ले रही हूँ और थोड़ा सा पनीर वाला मसाला मैं यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा पानी डालेंगे एक दो चम्मच जितना, और पानी में हम लोगों को मसालों को पहले घोल के लेना है। इस तरह से घोल के लेने से क्या होगा, मसाले अच्छे से पकेंगे और मसाले जल ना जाएंगे। ये देखिए अभी टमाटर की भी प्योरी पूरी तरह से पक चुकी है, तेल दिखने लगा है। अभी हम लोगों को क्या करना है, ये जो मसाला है ना उस-, उसको इसमें डाल के लेना है, ऐड करके लेना है।
अभी हाई फ्लेम पे अपने को मसालों को भी भुनाई करनी है। बहुत टेस्टी सब्जी लगती है, बिना काजू क्रीम कुछ भी बटर नहीं इस्तेमाल करोगे ना, बेसिक घर के सामान से ये बन जाएगा और काफ़ी सस्ते में बनेगी ये सब्जी। अभी सेम उसी वाटी का मैंने आधा वाटी भर के पानी ले लिया, जिस मसाला लिया था जिससे वो मसाला वेस्ट ना होना, इसीलिए उसी में थोड़ा आधा वाटी जितना पानी डाल के वो पानी हम लोगों को मसाला भूनने के बाद डालना है। मसाला भूनने से पहले डाल दोगे ना तो सब्जी के साथ उतना प्रॉपर नहीं अच्छा लगेगा टेस्ट, इसीलिए इस तरह से फिर सब्जियों भुनी हुई सब्जियां जो है ना वो हम लोगों को इसमें डाल के लेनी है और फिर हाई फ्लेम पे हम लोग को इसको और टोस्ट करना है हार्डली एक दो मिनट के लिए। फिर गैस की फ्लेम हम लोग को लो करनी है। एक बार ये ड्राई लगने लगे ना इस तरह से सब्जी, उसके गैस उसके बाद हम लोग को गैस की फ्लेम लो करके यहाँ पे हम लोगों को आधे वाटी के आसपास गर्म पानी का इस्तेमाल करना है। आपको ठंडा पानी नहीं डालना है, गर्म पानी डालना है। हल्का सा गुनगुना सा पानी आप डालोगे ना तो क्या होगा, सब्जियों में कुकिंग प्रोसेस रहता है वो रुक नहीं जाएगी, वो चालू की चालू रहेगी। इसीलिए हम लोगों को गर्म पानी का इस्तेमाल करना है और ढक के लो फ्लेम पे कम से कम दो से पाँच मिनट जैसा पकाना है, जिससे अंदर तेल वगैरह जो भी रहेगा ना वो सब बाहर आ जाएगा और तेल एकदम दिखने लगेगा सब्जियों में। होटल रेस्टोरेंट में कैसी रहती है वैसी सब्जी बन जाएगी। इस तरह से अभी इसको और हम लोग ड्राई होने देंगे। फिर ड्राई जैसी हो जाएगी ना थोड़ी सी, फिर मैंने हरा धनिया ले लिया है। अभी इसको हम लोग सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। चाहिए तो कोई मेहमान वगैरह है तो भी ये सब्जी आप उनको सर्व कर सकते हो। गर्मी के सीजन के लिए बेस्ट सब्जी है। और एक बात याद दिला दूं, आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया रहेगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे इतनी अच्छी और इजी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। एकदम यूनिक स्टाइल है, जरूर ट्राई करना।